केरल के तटिये इलाके में कुछ दिनों पहले प्रचन लहरे उठी जिसके कारण केरल के तटिये छेतरों को काफी नुकसान पहुँचा है वहां रहने वाले लोगों को कई दिनों से कठिनाईयों का सामना करना पड़ रहा है इन उची लहरों के कारण केरल के समुद्रिये तटो पे बसे घरों में पानी घुस गया जिसके कारण कई मकान भी गिर गये यह लहरे केरल के कोस्टल इलाके तिरुवंतमपुरम, कोलम, अल्लापुजा और त्रिशूर में काफी मुश्किले पैदा कर रही है दरसल केरल के इन तटिये छेतरों में जो लहरे उठी थी, उन्हें स्वेल वेब कहा जाता है आज के इस वीडियो में हम इसी स्वेल वेब के बारे में विस्तार से जानेंगे कि यह क्या होती है, गयकिन कारणों से आती है दरसल स्वेल वेव यानि प्रफुलित लहर जिसे लहरों की सुजन भी कहा जाता है या वेव एक प्रकार की महासागरिय यानि ओशिनिक तरंग है जो तुफान या तेज हवाओं के कारण उत्पन होती है जो लंबे समय तक पानी की सतह पर बहती है या तरंगे लंबी और शान्थ होती है और इनकी उचाई कई मीटर तक होती है या वेव तब बनती है जब तेज हवाई लंबे समय तक समुद्र की सतह पर बहती है तो वे पानी की तरंगों को उर्जा देकर उन्हें उचा उठाती है या वेव हजारों किलों मीटर तक यात्रा कर सकती है अपनी उर्जा बनाए रखते हुए धीमी गती से चलती है जब स्वेल वेव उथले पानी में पहुँचती है तो वे धीमी हो जाती है और उची हो जाती है स्वेल वेव बनने के कई कारण भी है जिसमें तुफान, भुकम, जुआला मुखी बिसफोट और चुद्र ग्रह प्रभाओं यानि एस्टरोइड इमपेक्ट शामिल है इनकी विशेस्ताओं की बात करे तो स्वेल वेव की उचाई पानी की सतह से उपर और नीचे की दूरी को मापती है, समुद्र में बनती लहरे तुफान या हवाओं की तिवरता पर निर्भर करती है यह लहरे दो शिकरों के बीच की दूरी को माप सकती है जो काफी बड़ी होती है यह सैकडो मीटर तक फैली है, स्वेल वेव समानने लहरों से अलग होती है जो तट रेखा यानि कोस्ट लाइन के पास उत्पन होती है इनमें आम वेव के तुलना में अधिक उर्जा और शक्ती होती है स्वेल वेव के कई प्रभाव भी हैं जैसे की स्वेल वेव तट पर उची लहरे पैदा कर सकती है जो तट के किनारे के लिए खत्रा पैदा कर सकती है या मजबूत धाराय भी पैदा कर सकती है जो तैराकों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है इसके साथ ही ये समुद्री जीवन को प्रभावित कर सकती है जिसकी वजह से समुद्र में मचलियों की संख्या भी कम हो जाती है या वेव कभी कभी काफी खतरनाक भी हो सकती है आज की इस वीडियो में बस इतना ही आप और कितनी तरह की वेप्स के बारे में जानते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तब तक के लिए मुझे दीजिये इजाज़त नमस्कार